तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel unique technical jobs update में। तो ये जो रिक्वायरमेंट है वो एचसीएल की रिक्वायरमेंट है, यानी Hindustan Copper Limited की बहुत ही अच्छी रिक्वायरमेंट है और ये अप्रेंटिसशिप की रिक्वायरमेंट है। देख सकते दिया हुआ है engagement of trade apprenticeship in Khetri copper complex Hindustan Copper Limited under the apprenticeship act 1961 के तहत, ठीक है। इसकी जो ऑनलाइन डेट है वो देख सकते हैं कि 22 नवंबर 2022 से शुरू हो चुकी है फॉर्म फिलअप करने की, ठीक है। चलिए बात करेंगे इस पर कौन कौन से ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जितने भी आईटीआई कैंडिडेट्स हैं वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है जो एनसीबीटी या एससीवीटी से आईटीआई किए हुए होंगे। देख सकते हैं कि पहले में ट्रेड दिया हुआ है मेट यानी माइंस की, जो कि ट्रेनिंग ड्यूरेशन थ्री ईयर्स की रहेंगी। और इसमें नंबर ऑफ सीट्स बात करें जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए S C S T O B C E W S category के लिए टोटल साठ सीटें हैं। अलग अलग कैटेगरीज वाइज सीटों को बांट दिया गया। बात करें इसके एकेडमिक क्वालिफिकेशन की तो देख सकते हैं कि जो भी कैंडिडेट मैट्रिक पास किए हुए हैं या फिर टेन प्लस टू किए हुए हैं वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है, ठीक है। टेक्निकल क्वालिफिकेशन इसमें किसी प्रकार के नहीं है। ब्लास्टर के लिए माइंस की है जिसमें दो, दो टू इयर्स का ट्रेनिंग ड्यूरेशन है, जिसमें कि हंड्रेड सीटें हैं और इस सीट को भी अलग अलग कैटेगरीज वाइज डिवाइड कर दिया गया है। आप देख सकते दिया हुआ है। अगला ट्रेड है डीजल मैकेनिक की, जिसमें कि टू इयर्स दिया हुआ है, ठीक है, आपका ट्रेनिंग ड्यूरेशन, और इसमें दस सीटें हैं। फिटर के लिए देख सकते हैं कि तीस सीट दिया हुआ है, एक वन ईयर का ट्रेनिंग ड्यूरेशन रहेगा। टर्नर के लिए वन ईयर का ट्रेनिंग ड्यूरेशन है जिसमें कि पाँच सीटें हैं। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए पच्चीस सीटें हैं, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन के लिए चालीस सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए छः सीटें हैं। ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए दो सीटें हैं। ड्राफ्ट्समैन मैकेनिक के लिए तीन सीटें हैं। Computer operator and programming assistant के लिए दो सीटें हैं। सर्वेयर के लिए आपका पाँच सीट रखा गया और रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनर के लिए दो सीटें हैं। और सभी का क्या है, वन ईयर का ट्रेनिंग ड्यूरेशन दिया हुआ है। टोटल नंबर ऑफ सीट्स की बात करें तो टू हंड्रेड नाइन्टी सीट पर इनका निकाला गया। अब इसमें देख सकते हैं कि इसमें जो तीन नंबर से लेकर तेरह नंबर की जो ट्रेड्स दिए हुए हैं उसके लिए टेंथ पास होने चाहिए और आईटीआई पास होने चाहिए। जो भी बच्चे आईटीआई, एनसीबीटी या एससीवीटी से किए हुए हैं वो इस फॉर्म के लिए बिल्कुल एलिजिबल है, ठीक है। चलिए इसके आगे क्राइटेरिया को जानेंगे। देख सकते हैं इसमें एलिजिबल क्राइटेरिया एज लिमिट्स दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं कि जितने भी कैंडिडेट हैं वो जो अठारह से चौबीस ईयर्स तक है वो इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं और अलग-अलग कैटेगरीज़ के लिए अलग-अलग एज रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है, ठीक है। और इसकी जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है वो मेरिट के बेसिस पे होंगे, यानी आपके टेंथ के मार्कशीट और आईटीआई के मार्कशीट के आधार पर आप लोगों का आपका ज्वाइनिंग प्रोसेस होगा, ठीक है। इसमें देख सकते हैं कि बिटवीन अठारह से तीस ईयर्स तक दिया हुआ है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई कर दे, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, ठीक है। और पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की अलग अलग पीरियड दिया हुआ है जो कि मैंने पहले बताया, ठीक है। अब बात करें इसको आप अप्लाई कहाँ से करेंगे, तो इसको पहले सबसे पहले आपको अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन कराना होगा, जिसके ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे देख सकते हैं साफ दिया हुआ। मैं अपने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक को दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट इसको रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करने के बाद आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, जैसे W W dot Hindustan copper dot com पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिलअप करके आपको फॉर्म खुल जाएगा और फॉर्म को सबमिट करना है, ठीक है। सब डिटेल्स को भरने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जनरल इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कैसे आप अप्लाई करिएगा, ठीक है। अब आगे बात करेंगे इसके डेट्स के बारे में, तो इसकी जो ऑनलाइन डेट है वो 22 नवंबर से शुरू हो चुकी है, ठीक है। और इसमें एज एंड क्वालिफिकेशन देख सकते हैं एक ग्यारह दो हज़ार बाईस रखा गया। ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो क्लोजिंग डेट है वो 12 दिसंबर 2022 रखी गई है। तो क्लोजिंग डेट ख़त्म होने से पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर ले। और इसकी जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स की जो लिस्ट निकाली जाएंगी, जो भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन होगा शॉर्ट लिस्ट किया किया जाएगा, उस, उसका रिजल्ट 31 दिसंबर तक 2022 तक जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से नए जॉब्स के अपडेट को पाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब वैकेंसीज के साथ। Thank you.